हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। मैं रोहित कुमार यादव आपके अपने YouTube channel Divine Maths Magics में आज हम लोग सीखने वाले हैं त्रिकोणमिति, that means Trigonometry. आज हम लोग सीखने वाले हैं Trigonometry का हमारा पहला लेक्चर है, पहला लेक्चर स्टार्ट हुआ आज का। तो इसमें हम लोग सीखेंगे बेसिक कंसेप्ट, एकदम बेसिक से बेसिक चीज़ें आपको बताई जाएगी जो कि eighth ninth and tenth level की चीज़ें हैं। ओके, उसके बाद हम चलेंगे इसके ट्रिकी मेथड पे एंड इसके पूरा जो बोर्ड्स लेवल के मतलब जो सोल्यूशन है, जो उनके कंसेप्ट हैं उस पे आएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आज हम सीखने वाले हैं बेसिक कंसेप्ट, that means इसका जो Trigonometry हम लोग सीखने वाले हैं उसका बॉर्निंग, बॉर्निंग सीखने वाले हैं, मतलब बचपन इसका सीखने वाले हैं, ठीक है। ओके, तो आज का जो स्टार्टिंग है ये आज हम इसमें वीडियो में कवर करने वाले हैं आपके लिए कि आज हम सीखने वाले हैं कि जो Trigonometry की वैल्यू होती है, साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, ओके, साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं। ओके, ये जो कुछ, अ, पांच एंगल आपको होते हैं, आप इन्हें कैसे मेमोराइज कर सकते हैं। आपको यहाँ मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको कंसेप्ट बता देंगे, उसी कंसेप्ट पे आप चलिएगा, आप उसको डिराइव कर सकते हैं, ठीक है। Because जो चीज़ें रट लेते हैं कभी-कभी फ्लक्चुएशन होता है तो भूल नहीं जाने में आती है। ओके, जब आपको डिराइव करने मेथड पता रहेगा तो आपको विद इन दो मिनट में आप उसको डिराइव कर लेंगे और जितने भी वैल्यू रहेगी आपको किसी भी वैल्यू को याद करने की ज़रूरत आपको नहीं है। ओके, हम आपको कंसेप्ट बताएंगे ऐसा कि आप खुद ही डिराइव कर लोगे। साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, साइन वन थाउजेंड की वैल्यू कितनी होती है, साइन टू थाउजेंड की वैल्यू कितनी होती है, इतने जितने भी एंगल रहेंगे, मतलब जितने भी एंगल का आपको फाइंड आउट करना है, आप सारे एंगल की वैल्यू आज हम इसमें कवर करने वाले हैं। एंड जो इसमें Trigonometric रेशियो के जो मतलब रिलेशन है उसके बारे में बात करेंगे। एंड आइडेंटिटीज़ क्या होती हैं, Trigonometric आइडेंटिटीज़ क्या हैं, ठीक है। And with the help of Pythagoras theorem, Pythagoras theorem के हेल्प से आज हम लोग जो Trigonometric आइडेंटिटीज हैं उसको हम प्रूफ करने वाले हैं, ठीक है। अगर टाइम मिलेगा तो इसी वीडियो में हम आपको Euler that means complex number अभी भी हमारा कंप्लीट हुआ है, टेन लेक्चर ऑलरेडी उसके अपलोड हो चुके हैं। I hope आप उनको देख करके बहुत इंजॉय और आपको बहुत ही हेल्प कर रहा होगा वो, ठीक है। बेसिक कंसेप्ट उसमें दिए गए हैं एंड अपर लेवल के भी कंसेप्ट उसमें डाल दिए गए हैं आपको, ठीक है। सो, आज का जो लेक्चर होने वाला है बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको अंत तक बने रहिए और वीडियो को पसंद आने पे लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। इसमें सीखते हैं कि पहले Trigonometry का मतलब क्या होता है। ओके, Trigonometry का मतलब अभी इसके एप्लीकेशन पे हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आज हम इसका कोई बचपन बता रहे हैं, ठीक है। That means इसका स्टार्टिंग क्या है, इसमें स्टार्टिंग स्टार्टिंग में रेशियो क्या है, कितने रेशियो टोटल होते हैं इसमें, ठीक है। तो आज हम समझते हैं Trigonometry का मतलब क्या होता है। ओके, Trigono, tri plus gono plus metry, this the Latin word. ये कौन, कौन सा वर्ड है? लैटिन वर्ड है। इसका मतलब क्या होता है? Tri plus gono plus metry, that means trigonometry. Trigonometry मतलब ट्राई का मतलब क्या होता है? थ्री, गोनो का मतलब साइड्स एंड मेट्री का मतलब होता है मेजरमेंट, मेजरमेंट, ओके, मेजरमेंट मतलब तीन साइड का मेजरमेंट, तीन भुजाओं का परिमाप, परिमाप, ठीक है, या मापन उनका, ठीक है, वही कहलाती है क्या? Trigonometry. अब tri, tri gono that means three sides are angle, three angles किस में पाए जाते हैं? त्रिभुज में, that means triangle में। अब किसी भी ट्रायंगल में हम इसको तो लगा नहीं सकते हैं। किसी भी ट्रायंगल में अगर हम चाहें कि जैसे कोई भी ट्रायंगल के भी टाइप्स हैं, ये केवल समकोण त्रिभुज that means right angle triangle के लिए ही पॉसिबल होती है Trigonometry. ओके, आप मेरी बात को बहुत ध्यान समझिएगा। इसको यूज़ कहाँ पे करेंगे आप? Trigonometry को यूज़ कहाँ करेंगे? किसी भी ट्रायंगल में नहीं लगा देंगे हम। ये स्पेशल टाइप का जो, अ, मतलब, अ, त्रिभुज है that means right angle triangle. अब राइट एंगल ट्रायंगल किसे कहते हैं? राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब ऐसा ट्रायंगल जिसका एक कोण that means one angle की वैल्यू 90 डिग्री हो, कितना हो? 90 डिग्री पे हो, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? समकोण त्रिभुज, that means right angle triangle बोलते हैं उसको, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि राइट एंगल ट्रायंगल किसको बोलते हैं। That means अगर किसी भी ट्रायंगल का एक कोण that means one angle की वैल्यू, ठीक है, कितना हो जाए? 90 डिग्री, तो किसी भी ट्रायंगल में तीन एंगल होते हैं, एक एंगल अकेला 90 हो गया तो दोनों एंगल का जो सम होगा वो मिला के कितना होगा? 90। Because by properties of triangle आपको पता होगा कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना होता है? 180 अंश, that means 180 degree होता है, ठीक है। Okay, the sum of the triangles okay equal to कितना होता है? Triangle of angles equal to 180 degree, that means त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना होता है? 180, that means 180 degree होता है। तो आपको एक एंगल ऑलरेडी कितना मिल चुका है? 90 समकोण त्रिभुज के लिए। समकोण त्रिभुज समझ में आ रहा होगा आपको कि समकोण त्रिभुज वो त्रिभुज होता है जिसका एक कोण कितना हो? 90 डिग्री पे हो, that means 90 अंश का हो। ओके ओके, या तो एक कोण समकोण हो, समकोण होने का मतलब 90 अंश, that means 90 degree. Okay, अब समझते हैं Trigonometry को कहाँ पे यूज़ करेंगे, आप समझ गए होंगे अब इसको, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड एक टॉपिक आता है कि अब इसमें वेल मतलब रेशियो इसके क्या-क्या होते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या-क्या होती हैं, ठीक है, ओके। अगर किसी समकोण त्रिभुज के बारे में अगर आपसे कोई बात करेगा तो आप समझ जाते हैं कि उसमें हम टी रेशियो पर भी आ रहे हैं, ओके। अगर ये समकोण त्रिभुज है, ओके, यही आपका समकोण त्रिभुज है, इसका नाम हमने रख दिया ए बी सी, ओके। अब इसमें एक स्पेशलिटी होती है कि इसके जो 90 डिग्री है ना, ये 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होगी, इसके सामने वाला साइड जो होगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कर्ण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्ण। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? हाइपोटेनियस। क्या बोलते हैं? हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस को एच से डिनोट करते हैं हम लोग, ओके। यहाँ पे एच से डिनोट करेंगे हम लोग, ओके। एंड जिसके ऊपर टिका हुआ है, इसके ऊपर रुका हुआ है, वो क्या है? बेस है। बेस समझ रहे हैं आप, आधार। इसको ए से डिनोट करेंगे और बेस को सिंबली बी से डिनोट करेंगे। ये वाला बी पॉइंट का है, ए बी से बेस का सिंबल है, हिंट है। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये क्या है आपका लंब, क्या है? लंब। इसको एल से डिनोट करते हैं हिंदी मीडियम वाले बच्चे। And perpendicular English medium CBSE वाले, परपेंडिकुलर पी, ओके। हम हिंदी और इंग्लिश में इसलिए आपको लिखा के दे रहे हैं यहाँ पे क्योंकि आपको एक इंटरेस्टिंग फार्मूला हम बताने वाले हैं यहाँ पे, लाल बटे कक्का का। किसका फार्मूला? लाल बटे कक्का। अब ये फार्मूला लगेगा कहाँ पे, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते क्या हैं वो समझना है कि मेनली ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन तीन होते हैं, साइन, कॉस एंड टेन। तीन इसके रेसिप्रोकल, that means इसके व्युत्क्रम होते हैं तीन, ठीक है। मेनली जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं वो केवल तीन होते हैं और तीन उसके क्या होते हैं, उल्टा, that means उसका रेसिप्रोकल होते हैं। तो तीनों का नाम तो जान लें हम लोग, क्या है। पहले का नाम है trigonometric, T for trigonometric, okay, trigonometric ratio, that means त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमितीय अनुपात। अच्छा, अब अनुपात का मतलब समझ रहे हैं क्या होगा, ओके, अपॉन में आएगा ही आएगा कुछ ना कुछ, ठीक है। समझते हैं जो साइन की वैल्यू है, साइन को सिंबल शॉर्ट फॉर्म में हम लोग क्या लिखते हैं normally, S I N, but इसका फुल नेम क्या है, एस आई एन ई। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, ज्या बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, कॉस को कोसाइन बोलते हैं। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कोज्या बोलते हैं।
ओके, एंड टेन को क्या बोलते हैं? टेंजेंट बोलते हैं। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग? स्पर्शज्या बोलते हैं। ओके, ये तीन मेनली हम इसका हिंदी में नाम जान गए। Okay, S, S I N sine, इसका full form S I N E sine, cos cosine, tan tangent. Okay, I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा कि इनके फुल फॉर्म है, हम हमेशा यही यूज़ करते हैं। एंड तीन इसके, अब देखिए यहाँ पे साइन कॉस टेन ये तो केवल रेशियो बता रहे हैं, इनकी वैल्यू तब बढ़ेगी, इनकी वैल्यू में तब आएंगे, डिमांड में तब आएंगे जब इनके साथ कोई एंगल लगेगा, अदरवाइज़ इनकी कुछ वैल्यू नहीं है। ओके, जब तक इनके साथ कोई एंगल ना आए तब तक इनकी कुछ वैल्यू नहीं होती है, ये वैल्यूएबल नहीं होते हैं। अगर इनकी वैल्यू बढ़ानी है तो इन-, बढ़ानी क्या, वैल्यू होगी ही नहीं इनकी। अगर इनके साथ एंगल ना आए तो इनकी वैल्यू कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो इनकी वैल्यू जो होती है, हम लोग अब मान लें यहाँ पे एंगल कोई क्या है, थीटा है, क्या हमने मान लिया इसको, इस सिंबल को हम लोग क्या बोलते हैं, थीटा। क्या बोलते हैं, थीटा, चीता नहीं, थीटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, थीटा। चीता मत लिख लीजिएगा, ठीक है, T H double E T A, theta. Okay, I hope कि आपको सिंबल समझ में आया होगा, ये स्मॉल थीटा है। ओके, कैपिटल थीटा कुछ अलग बनता है, हालांकि कैपिटल थीटा के बारे में हम अभी बात नहीं करेंगे। ओके, अब देखिए, अब ये तो तीन हो गए इसके मेन फंक्शंस, अब इनके तीन रेसिप्रोकल, तो इनके जो तीन रेसिप्रोकल हैं, साइन का उल्टा कोसेक एंड कॉस का उल्टा सेक, टेन का उल्टा कॉट। ओके, अब हम इनको एंगल के फॉर्म में आपको दिखाना चाहते हैं कि साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, relation between, relation between, between T ratios, that means त्रिकोणमितीय अनुपातों में संबंध। नॉर्मली हम संबंध देखते हैं इसमें क्या है, ठीक है, बहुत बेसिक है, बहुत ध्यान समझिए इसको, एकदम बेसिक से चल रहे हैं हम लोग, ठीक है। अब समझते हैं साइन थीटा जो होता है वो क्या होता है, one upon cosec theta, एंड जो कोसेक थीटा होता है वो क्या होता है, वन अपॉन साइन थीटा। बहुत बढ़िया। कॉस थीटा इक्वल टू होता है one upon sec theta and sec theta equal to क्या होता है, one upon cos theta. Tan theta equal to क्या होता है, one upon cot theta and cot theta equal to क्या होता है, one upon tan theta. And और भी दो रिलेशन है, आप इसको भी देख लीजिएगा। टेन थीटा इक्वल टू होता है sine theta upon cos theta, okay, भूलिएगा मत इसको। एंड कॉट थीटा समझ रहे हैं क्या होगा, उल्टा हो जाएगा इसका, cos theta upon sine theta, okay okay. अब हम सीखने वाले हैं इसमें ना, आपको ये समझ में आ गया होगा कि साइन का उल्टा क्या होता है, कोसेक, एंड कोसेक का उल्टा साइन, कॉस का उल्टा सेक, सेक का उल्टा कॉस, टेन का उल्टा काट एंड कॉट का उल्टा टेन, ओके। अगर हमको कहीं पे ऐसा दे दिया जाए sine theta into cosec theta, इसकी वैल्यू बताइए, तो हम लोग क्या बताएंगे, वन आएगा। क्या आएगा, one. And cos into sec का मल्टीप्लिकेशन कभी पूछेगा तो क्या बताएंगे, वन बताएंगे। टेन और कॉट का मल्टीप्लिकेशन पूछेगा तो क्या बताएंगे, वन बताएंगे, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं ना, एक फार्मूला, बहुत स्पेशल फार्मूला है, उसको हम लोग बोलते हैं लाल बटे कक्का। हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स को क्या बोलते हैं, लाल बटे कक्का, ओके, लाल बटे कक्का। बहुत ध्यान समझते हैं कि जो पहला रेशियो है ना, वो कौन ले जाएगा, साइन ले जाएगा इसको। जो दूसरा रेशियो कुछ कौन उसको ले जाएगा, कॉस ले जाएगा। और जो लास्ट का रेशियो उसको कौन ले जाएगा, टेन ले जाएगा। कौन ले जाएगा, टेन ले जाएगा उसको। पहले रेशियो कौन लेके जा रहा है, लंब बटे कर्ण, ओके, सिंबल देख रहे हैं, लंब बटे कर्ण, ओके। इसीलिए मैंने इसको हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी समझाने की पूरी कोशिश किया है। और ये लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन की तैयारी करने वाले जो स्टूडेंट हैं इसको आप बेसिक इसका बहुत ही अच्छे तरीके से सीख सकते हैं, बिना बेसिक का कुछ नहीं होने वाला है, ओके। बेसिक आप यहाँ से सीख सकते हैं अच्छे से। और इसके जो लेक्चर अपलोड होते रहेंगे उस पर भी आपको जो आपके बैंक, रेलवे, एसएससी के लेवल के जो क्वेश्चन है उसको भी कवर करने की कोशिश की जाएगी, ओके। पहले बेसिक समझते हैं हम आज, ठीक है। बेसिक में समझ लीजिए कि साइन का मतलब क्या होता है, इसका रेशियो की वैल्यू क्या होती है, क्या फार्मूला होता है इसका। पहले किसी भी ट्रायंगल में अगर हम यूज़ करना चाहें तो कैसे यूज़ करेंगे हम, ठीक है। तो समझते हैं साइन मतलब क्या, लंब बटे कर्ण, एंड कॉस मतलब आधार बटे कर्ण, एंड टेन मतलब लंब बटे आधार, okay. That means perpendicular upon hypotenuse equal to sine, base upon hypotenuse equal to cos, and perpendicular upon base equal to tan, okay. So अगर इस ट्रायंगल के बारे में हम बात करें, इसमें अगर इस ट्रायंगल के बारे में अगर हम बात करें तो क्या मिलेगा अपने को, साइन थीटा इक्वल टू क्या मिलेगा, यल अपॉन के। यल मतलब समझ रहे हैं ना, लंब, इसमें लंब कौन सी साइड है, यही है ना, ठीक है, लंब वाली साइड यही है ना, तो लंब क्या है इसका, ए सी, एंड कर्ण क्या है इसका, B C. Okay, and cos theta equal to, cos theta equal to क्या मिलेगा, ए अपॉन के, दैट मीन्स आधार बटा कर्ण। तो आधार इसका क्या है यहाँ पे, आधार इसका क्या है यहाँ पे, आधार इसका ए बी है एंड कर्ण क्या है इसका, बी सी है। Okay, and tan theta is equal to, tan theta is equal to लंब बटे आधार, लंब बटे आधार का मतलब समझ रहे हैं ना, एल अपॉन ए यहाँ पे है, L upon A. Okay, L upon A, L का मतलब समझ रहे हैं आप ए सी, ए का मतलब समझ रहे हैं आप B C. Okay, I hope कि आपको ये रेशियो समझ में आए होंगे, ठीक है। एंड अगर इसका कोसेक की वैल्यू पूछेगा, कोसेक थीटा, तो कक्का बटे लाल कर दीजिए, इसको उल्टा कर दीजिए, K upon L, that means B C upon A C, and sec theta equal to, okay one second, हाँ आई होप आपको दिख नहीं रहा होगा, यहाँ लिखते हैं हम लोग इसको, sec theta equal to, sec theta equal to K upon A, that means B C upon A B, and cot theta equal to A upon L, that means B C upon A C. Okay, ये हम कहाँ पे अप्लाई किए हैं, इन राइट एंगल ट्रायंगल, यहाँ लिख लेंगे, वन सेकेंड, हाँ, in right angle triangle, right angle triangle B A C, okay, B A C, okay, आप इसको नोट कर लीजिए। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब हम चलेंगे इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, आप इसको नोट कर लीजिए।
ओके, आई होप आप इसको नोट कर लिए होंगे या तो आप इसका एसएस ले चुके होंगे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, अब समझते हैं हम लोग पहले पाइथागोरस थ्योरम का मतलब, पाइथागोरस थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है वो समझते हैं, ठीक है। किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। हाँ, एक फार्मूला इसका और बताना चाहते हैं हम आपको। ये तो लाल बटे कक्का का फार्मूला हो गया, इसके अलावे भी एक फार्मूला है, हम आपको बताते हैं क्या है, उसको देखते हैं, ठीक है। उसको बताने के बाद हम चलेंगे आपको लेकर के उसमें आपको बताएंगे पाइथागोरस थ्योरम। उसमें हम लोग सीखेंगे कि किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज को हम with the help of with the help of Pythagoras theorem हम कैसे प्रूव करते हैं, ठीक है। मतलब त्रिकोणमिति सर्वसमिकाओं का निगमन हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से कैसे करते हैं वो सीखेंगे इसमें, ठीक है। उससे पहले हम देखते हैं कि इसका ट्रिग्नोमेट्री का जो और भी फार्मूले हैं, ठीक है, वो भी देखते हैं। ये तो हो गया लाल बटे कक्का, तो सिंपल सिंपल ट्रायंगल में लग जाते हैं, ठीक है। अगर कुछ ट्रायंगल को घुमा दे, एंगल को घुमाना शुरू कर दे एक ही ट्रायंगल में बार बार, तो हम उसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, उसको देखते हैं हम। इसका जो फार्मूला है कुछ इस तरीके से है, हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं आपको। साइन थीटा की जो वैल्यू होती है, साइन इक्वल टू क्या होता है, oppo upon hypo, that means opposite upon hypotenuse, opposite upon hypotenuse, okay. And cos theta equal to क्या होता है, adjacent upon A D G upon hypo, H Y P. And third one tan, tan theta equal to opposite upon adjacent, okay, opposite upon adjacent. समझते हैं इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब अब देखिए यहाँ पे थीटा है ना, तो थीटा के अपोजिट में यहाँ पे थीटा तो बन ही रहा है एंगल। अब इसके अपोजिट में जो साइड है कौन सी है हमारी, ए सी है, यही है ना, तो इसको हम ऐसे भी लिखेंगे ना, ए सी अपॉन हाइपोटेनियस तो फिक्स रहता है। किसी भी ट्रायंगल में आप याद रखिएगा, ठीक है, किसी भी ट्रायंगल अगर हम ट्रिग्नोमेट्री सीख रहे हैं, अगर एंगल को हम घुमा रहे हैं, ठीक है, एंगल को अगर हम बार बार रिमूव करें, रिमूव करके आपको दिखाते हैं हम, ठीक है, आपको दिखाएंगे क्या वैल्यू आती है। अगर हम इसको यहाँ से रिमूव करेंगे ना, तो जो हाइपोटेनियस है वो किसी भी कीमत पर चेंज नहीं होता है, केवल चेंज होता है कौन आपका, base and perpendicular, that means Aadhaar and जो लंब हैं केवल वही चेंज होते हैं अगर एंगल घूम रहे हैं तो, ठीक है। अगर एंगल फिक्स है तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन जो हमारा कर्ण होता है, that means जो हमारा हाइपोटेनियस होता है, वो कभी भी चेंज नहीं होता है। एंगल को हम चाहे जितना घुमा दें, ठीक है, जिस जो इसके 90 डिग्री पे पड़ा हुआ है ना, वो वही रहेगा, उसमें चेंजेस नहीं आएंगे। अगर उसकी 90 डिग्री की वैल्यू फिक्स है तो ये भी कंडीशन है, आप याद रखिएगा। नहीं सर आप बोले थे तो मतलब हाइपोटेनियस चेंज ही नहीं होता है, चेंज तो हो गया, लेकिन हाँ कंडीशन ये है इसमें कि वो 90 डिग्री जो एंगल बना रहा है साइड पॉइंट, वो चेंज ना हो। अगर ए नहीं चेंज होगा तो ए हाइपोटेनियस कभी चेंज नहीं होगा। ओके, I hope जो मैं बोलना चाहता हूँ आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं हम इसमें। साइन थीटा इक्वल टू हमने लिखा opposite upon hypotenuse, that means opposite की वैल्यू यहाँ पे थीटा एंगल बन रहा है, इसके अपोजिट में साइड यही पड़ेगी ए सी, एंड इसका जो हाइपोटेनियस होगा क्या होगा, बी सी। ओके, अब आते हैं एडजेसेंट, that means adjacent का मतलब था सटी हुई भुजा। कौन सी भुजा? सटी हुई, that means संलग्न भुजा। ज्योमेट्री की भाषा में इसको क्या बोलते हैं? संलग्न भुजा। और देसी भाषा में क्या बोलते हैं? सटी हुई भुजा। और इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं? एडजेसेंट साइड। कौन side? Adjacent side, that means संलग्न भुजा, that means सटी हुई भुजा। अब देखिए यहाँ पे एंगल थीटा बन रहा है ना, क्या बन रहा है एंगल यहाँ पे? थीटा बन रहा है। अब बताइए ये तो थीटा से दो ही भुजाएं निकल रही हैं, दो ही साइड निकल रही है ना, एक ए बी है और एक बी सी है, ये तो नहीं निकल रही ना इससे, ये तो बहुत अलग है इससे, सटी हुई है क्या थीटा से? ए वाली side A C side theta से सटी हुई है? नहीं है, दिख रहा है ना, ये तो सटी हुई भुजा यही दो हैं, ए सी एंड ए बी, सटी हुई भुजाएं तो यही हैं दोनों। अब सम, हम आपको बताना चाहते हैं कि ये जो आपका कर्ण है तो फिक्स है, that means hypotenuse आपका चेंज नहीं होगा। तो एडजेसेंट साइड कौन सी होगी? ये तो कर्ण है ना, ये कैसे संलग्न भुजा हो सकती है? ठीक है, तो इसमें ये जो साइड आपका है यही क्या होगा आपका ए बी। ठीक है, संलग्न भुजा में क्या लिखेंगे आप? A B upon B C. अब आपको पता है फॉर्मूला हमने लिख दिया था, tan theta equal to sine theta upon cos theta, ratio कर लेंगे। अगर दोनों को बहुत ध्यान से देखो तो आप इसको भी कट कर सकते हैं, इसका अपॉन करोगे ना, साइन और कॉस का अपॉन करोगे तो हाइपो हाइपो को मार देगा, opposite upon hypotenuse, sorry opposite upon adjacent मिल जाएगा आपको। आप समझ रहे हैं ना, जब इसका रेशियो कर देंगे, समझाने लिए बता रहा हूँ, कीजिएगा मत, ये हाइपो हाइपो को मार देगा, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट बचेगा। ओके, तो रेशियो में भी कर सकते हैं ना हम, यहाँ पे अगर इसका रेशियो कर दें, बी सी बी सी को मार देगा, ए सी अपॉन ए बी मिलेगा। लेकिन हम फार्मूले से चलेंगे, opposite upon adjacent, that means opposite side क्या है इसकी, A C, A C upon A B.
ये तो बहुत बढ़िया समझ में आया आपको, बहुत मज़ा आया। लेकिन अब समझते हैं कि अगर हम एंगल यहाँ पे कर दें क्या, साइन फी कर दिया जाए, इसे फी बोलते हैं, पी एच आई, जो पढ़ना पढ़ लीजिए, कोई कोई फाई बोलते हैं, कोई कोई फी बोलते हैं, ठीक है, ओके। अगर हम इसमें पूछ दें आपसे टेन फी की वैल्यू बताइए, इसमें क्या बताइए, टेन फी की value in right angle triangle, in right angle triangle B A C. हम ए को मिडल में इसलिए लिख रहे हैं, जब ज्योमेट्री का लेक्चर होगा तो हम आपको बताएंगे कि किसी भी त्रिभुज का नेमिंग कैसे करते हैं हम लोग। जो राइट एंगल है that means जिस पॉइंट पे वो एंगल 90 अंश बना रहा है, that means 90 degree बना रहा है, उसको हमेशा हम लोग कहाँ रखते हैं, मिडल में, that means बीच में रखते हैं। देखो बीच में रखा गया है ना बी ए सी, ओके। आप सी ए बी भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब टेन फाइव की वैल्यू पूछ रहा है, अब फाइव वाला एंगल देखो कहाँ बन रहा है, यहाँ बन रहा है। इसका जो 90 डिग्री वाला साइड है वो तो चेंज नहीं हो रहा है, मतलब जो पॉइंट है ए एक ही प्लेस पर ही है, जो 90 डिग्री बना रहा है एंगल उसके सामने वाली साइड चेंज तो नहीं हो गई, नहीं होगा because ये तो वहीं पे है ना। अच्छा, अब टेन फाइव की जो वैल्यू हो जाएगी क्या है आपका फार्मूला, यही याद कीजिएगा, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो अपोजिट साइड क्या है आपकी, अपोजिट साइड क्या है इसकी, ए फी के अपोजिट में साइड यही पड़ेगी आपकी ए बी, ए बी लिख देंगे। एंड एडजेसेंट, अब एडजेसेंट बोलेंगे ए बी है, लेकिन हमको ए, ए कौन साइड है, कर्ण है, तो इसको नहीं लेंगे ना, हम इसको ले लेंगे ना ए सी। क्या मिला आपको, A B upon A C मिला। आप समझ रहे हैं। अगर आपसे कोई पूछ दे इसमें साइन फाई की वैल्यू बताइए, ठीक है, ओके, साइन फाई वैल्यू बताइए, तो साइन फाई की वैल्यू बताइए, क्या बताएंगे हम लोग बताइए। साइन फाई का फार्मूला क्या है, opposite upon hypotenuse, opposite upon hypotenuse, यहाँ पर भी लिख सकते हैं आप, oppo upon hypo adjacent, okay one second, opposite upon adjacent, okay. तो अपोजिट आपका क्या था, ए बी, एडजेसेंट क्या था आपका, ए सी। अब इसमें अपोजिट कौन सी साइड है इसकी, ए बी, एंड हाइपोटेनियस तो फिक्स है कर्ण, that means B C, okay. I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप इसको नोट कर सकते हैं और ये भी इसी ट्रायंगल में है, इसको नोट कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। ओके, आप फटाफट इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद हम चलते हैं कि पाइथागोरस थ्योरम क्या है, ओके।
ओके, I hope आप इसको नोट कर लिए होंगे। अगर आपसे कोई, मान लीजिए हम आपसे पूछ रहे हैं कोसेक फी की वैल्यू क्या होगी, ओके, कमेंट बॉक्स में उनको बताइएगा ज़रूर कोसेक फी की वैल्यू क्या होगी इस ट्रायंगल में, ठीक है। कोसेक फी क्वेश्चन मार्क, ये होमवर्क है, ठीक है, कंप्लीट करके कमेंट बॉक्स में देना ज़रूर वीडियो को देखने के बाद। अब चलते हैं हम लोग पाइथागोरस थ्योरम। पहले हम देख लेते हैं पाइथागोरस थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है। हम इसको पूरा स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे, इसका जो ज्योमेट्रिकल फार्मूला है हम आपके सामने वही केवल रखने वाले हैं, ठीक है, जो इसका ज्योमेट्रिकल फार्मूला है पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम और बौधायन, बौधायन थ्योरम, इसके दो दो नाम हैं, दोनों नाम से पॉपुलर है। मोस्ट ऑफ सब लोग यही जानते हैं कि पाइथागोरस थ्योरम, बहुत कम लोगों को पता होगा कि इसको बौधायन थ्योरम भी बोलते हैं। That means Baudhayana का प्रमेय या तो पाइथागोरस का प्रमेय, दोनों का मतलब एक ही होता है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। इसको हिंदी में लेते हैं पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय या बौधायन प्रमेय, बौधायन प्रमेय। ओके, इसका जो फार्मूला था in right angle triangle, in right angle triangle B A C, अब इसमें कोई भी ट्रायंगल ले लें और एक केवल आप ध्यान से समझिएगा इसको कि केवल ये राइट एंगल ट्रायंगल के लिए एप्लीकेबल है ये भी, ठीक है, किसी में भी नहीं लगा सकते हम लोग, किसी भी ट्रायंगल में ऐसा नहीं कि कोई भी ट्रायंगल दिखे उसमें पाइथागोरस लगा दो, ऐसा नहीं होता इसमें, ठीक है। ये किसी मतलब समकोण त्रिभुज में ही, केवल समकोण त्रिभुज के लिए ही बनाया गया है, उसी के लिए एप्लीकेबल है, सब में नहीं लगा सकते हम लोग इसको, ठीक है। बहुत केयरफुली समझिएगा इसको। इसका जो स्टेटमेंट है क्या था, बोला था कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। ओके, that means H के स्क्वायर इक्वल टू A square plus L square R और H square equal to B square plus P square. आपको जो मर्जी करे आप लिख सकते हैं, ठीक है, तीनों में से कोई भी लिख सकते हैं। ये हिंदी में है एकदम, और ये हिंदी में सिंबल के फॉर्म में है, ये इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स के लिए है। Hypotenuse square equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब आप समझिए, अब आप स्टैंडर्ड नाइन्थ में पढ़े होंगे कि जो बड़ा कोण होता है उसके सामने वाली भुजा क्या होती है, बड़ी होती है, सबको पता है। ये थियरम आप नाइन्थ में पढ़ चुके होंगे, या ज्योमेट्री जहाँ सीख रहे होंगे आपको बताए होंगे सर आपके कि जो समकोण, सॉरी, जो बड़े कोण होते हैं उनके सामने की जो भुजा होती है ना वो भी क्या होती है, बड़ी होती है। That means जो बड़ा वाला कोण है, एंगल है, उसके सामने वाली जो भुजा होगी वो भी क्या होगी, बड़ी होती है, ठीक है। ये प्रमेय है, ये आप पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो जब ये 90 डिग्री है, ये अकेले 90 है और ये दोनों मिला के 90 होंगे, ये कंपलसरी नहीं है कि ये 45 45 हो, तो ज़रूरी नहीं है, हो भी सकते हैं। कुछ कंडीशन अगर ऐसा दिया रहेगा उसमें क्वेश्चन में कि ज्योमेट्रिकल कंडीशन कुछ ऐसे दिए रहेंगे, इक्वल भी हो सकते हैं, लेकिन अगर नहीं दिया है तो हम उसको 45 45 में डिवाइड करने का हमारा अधिकार नहीं है, जब तक उसमें ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट कुछ न डाल दिए, मतलब ज्यामितीय कथन कुछ इस तरीके से ना डाला जाए उसमें कि इसको हम डिवाइड कर सकें, ठीक है, तब तक हम इसको 45 45 नहीं लिख सकते। तो जब ये 90 डिग्री, अब तीनों मतलब ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। कितना होता है, 180 डिग्री आपको पता है। जब ये अकेला 90 है, ये दोनों मिला के क्या होंगे, 90। तो जो बड़ा भुजा होगी कौन सी होगी, किसी समकोण त्रिभुज में अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे बड़ी भुजा कौन होती है तो आप क्या बताएंगे, किसी भी समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा उसकी क्या होती है, कर्ण होती है। कौन होती है, that means hypotenuse is the largest side in a right angle triangle. Okay, I hope आप समझ चुके होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ। किसी भी समकोण त्रिभुज में जो कर्ण होती है वो सबसे बड़ी भुजा होती है। क्यों होती है, क्योंकि ये बड़े कोण के सामने वाली भुजा है। बड़े कोण के सामने की भुजा हमेशा क्या होती है, ये बड़ी होती है। आप याद रखिएगा इसको, ठीक है। स्टेटमेंट हम लिख नहीं रहे हैं, लेकिन आप नोट कर लीजिएगा इसको, जो हम बोल रहे हैं उसको आप नोट कर लीजिए। पेन पेंसिल उठा करके नोटबुक पे इसको नोट डाउन कर लीजिए पूरा का पूरा स्टेटमेंट, ओके, जो बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग, अब आप रिलेशन तो समझ गए होंगे इसका रिलेशन क्या है। हाइपोटेनस बेस एंड परपेंडिकुलर में रिलेशन आपको यही दिया था, कौन किसने दिया था, पाइथागोरस जी ने दिया था आपको, समझ रहे हैं ना। तो ज्योमेट्री के फादर भी उनको बोलते हैं, ठीक है, समझते हैं।
अब आते हैं ना हम इसकी आइडेंटिटीज पे, किस पे, इसकी जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज टोटल तीन होती हैं। कितनी होती हैं? तीन। अब उनका तीनों का डेरिवेशन सीखते हैं हम लोग। क्या सीखते हैं? डेरिवेशन सीखेंगे। किसके हेल्प से? पाइथागोरस थ्योरम के हेल्प से हम देखते हैं कि उन तीनों को हम लोग कैसे डिराइव कर सकते हैं, कैसे उसकी निष्पत्ति होती है, that means कैसे उसकी उत्पत्ति हुई है, उसका प्रूफ कैसे हम लोग इसमें प्रूफ करेंगे, ठीक है। प्रूफ कैसे आया वो हम इसमें आपको दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको पता होगा, यहाँ साइड में थोड़ा सा लिख लीजिएगा आप कि साइन इस फी को हम हटा दे रहे हैं अब, ठीक है। साइन थीटा की वैल्यू आपको पता है इसमें क्या है, साइन थीटा इक्वल टू क्या है, साइन थीटा इक्वल टू आपको पता है इसमें क्या होता है फार्मूला इसका, लाल बटे कक्का के हिसाब से क्या होता है इसमें, A C upon B C, cos theta equal to क्या होता है, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, कॉस थीटा आधार बटा कर्ण, that means A B upon B C, and tan theta equal to क्या होता है, लंब बटे आधार, that means A C upon A B, okay, ठीक है। अब यही तीनों जो रिलेशन है, एक इस ट्रायंगल में हम बात कर रहे हैं, right angle triangle, in right angle triangle B A C, B A C, okay. अब देखते हैं इनका प्रूफ। पहला जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है उसके प्रूफ के बारे में हम लोग चलते हैं। आप इसको नोट कर लीजिए इसको, ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिए। इसके आगे हम यहाँ पे बोर्ड पे लिखेंगे, इसका प्रूफ देखेंगे, ठीक है। I hope आप इसको नोट कर लिए होंगे। अब चलते हैं हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, that means त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएँ। क्या सीखेंगे हम लोग? त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएँ देखेंगे, इनका प्रूफ देखेंगे with the help of Pythagoras theorem, with the help of Pythagoras theorem, okay. Trigonometric, trigonometric identities, टिटीज, identities, okay, that means त्रिकोणमितीय, त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं, सर्वसमक्याएं बहुत इंटरेस्टिंग बात है ये। सर्वसमक्या किसको बोलते हैं? सर्वसमक्या आइडेंटिटीज किसको बोलते हैं? इक्वेशन एंड आइडेंटिटीज में यही डिफरेंस होते हैं। आप समझ लीजिए, बहुत सारे स्टूडेंट को पता भी होगा, बहुत लोगों को नहीं मालूम होगा, तो आप समझ लीजिए कि जो इक्वेशन होता है ना, किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू के लिए सेटिस्फाइड करता है। मैं सेटिस्फाइड करने का मतलब समझ रहे हैं ना, L H S equal to R H S जब हो जाते हैं, वो वैल्यू को हम जब उसमें सब्सिट्यूट कर देते हैं तो उसकी जो लेफ्ट हैंड साइड होती है एंड राइट हैंड साइड क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती हैं। लेकिन ये जो आइडेंटिटीज होती हैं, सर्वसंख्याएँ जो होती हैं, ये आप इसमें कुछ भी वैल्यू डाल दीजिए अपने मन से, अपने मन से कोई भी वैल्यू ले लीजिए, आप इसमें सब्सिट्यूट कर दीजिए। अगर यहाँ पे एंगल के बारे में बात करेंगे, साइन थीटा कॉस थीटा है, तो जो आपको एंगल दिए गए हैं जिसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं, जिसकी वैल्यू आप फाइंड आउट कर सकते हैं, वो वाली एंगल की वैल्यू डाल करके आप इसकी करेक्ट को चेक कर सकते हैं कि ये आइडेंटिटीज सच में है कि नहीं है। उसे प्रूफ तो हो चुका है, सदियों से चल रहा है, लेकिन अगर आपको सेटिस्फैक्शन चाहिए तो आप थीटा की वैल्यू कुछ भी ले लीजिएगा। और आप थीटा की वैल्यू कुछ भी, मतलब जैसे जो आपको वैल्यू पता है thirty, forty five, okay, sixty, ninety, और भी जितनी वैल्यू हैं one twenty, one fifty, eighteen, thirty six, सबकी वैल्यू आपको अभी हम धीरे धीरे करके बताएंगे, ठीक है। आज की वीडियो में वो सब तो कवर नहीं हो पाएंगे, नेक्स्ट वीडियो में 18 डिग्री की वैल्यू निकालना सिखाएंगे, 36 डिग्री की वैल्यू कैसे निकालते हैं, 54 डिग्री की वैल्यू कैसे निकालते हैं, वो सब बताएंगे। एंड आज की वीडियो में हम कवर करेंगे आपको कि जो मतलब 54 फार्मूले, आप समझ रहे हैं ना, 54 फार्मूले आप तीन स्टेप में याद कर जाएंगे। कितने स्टेप्स में? ओनली थ्री स्टेप्स में 54 फार्मूले आप डिराइव कर लेंगे। और एंगल निकालने की बात जहाँ तक रहती है कि बच्चों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो उसमें जो एंगल निकालने की प्रॉब्लम्स है वो भी आपका ख़त्म हो जाएगा आज के बाद, ठीक है। सो पहली जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है, आप समझ रहे हैं, sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है, वन। ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है, पहली सर्वसमक्या जो है। अब इसको समझते हैं इसका मतलब क्या होता है कि sine square theta plus cos square theta, sine square theta plus cos square theta. यहाँ पे कंडीशन आप ध्यान में रखिएगा इसको कि यहाँ पे जो थीटा की वैल्यू है वो बराबर होनी चाहिए। अगर यहाँ थीटा है तो यहाँ थीटा ही होना चाहिए और यहाँ बीच में प्लस का साइन होना चाहिए। ये स्क्वायर है तो यहाँ भी स्क्वायर होना चाहिए, ठीक है। साइन और कॉस ही होने चाहिए, ओके, एकदम डिट्टो मैच होना चाहिए। एंगल सेम होने चाहिए, क्या होना चाहिए, सेम सेम होना चाहिए। जैसे अगर आपसे कोई पूछ दे कि sine square A plus B, okay, plus cos square A plus B की वैल्यू बताइए, तो आप बिंदास बोल दीजिएगा क्या होगा, वन होगा। कितना आएगा, one. But trigonometric identities, first identities जो है, जो पहली सर्वसम क्या है, उससे हमको पता है कि जो साइन एंड कॉस का, साइन का स्क्वायर और प्लस कॉस का स्क्वायर इक्वल टू हमेशा क्या होता है, वन होता है। कंडीशन ये रखिए, याद रखिएगा कि उसके बीच के एंगल क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। एंगल क्या होना चाहिए, बराबर, अदरवाइज वन नहीं आएगा। अगर यहाँ मान लीजिए थीटा है, यहाँ फाई है तो थोड़ी बराबर आएगा, तब ओ वन की इक्वल नहीं आएगा। ठीक है, समझते हैं इसका प्रूफ। ओके, इसका प्रूफ समझते हैं। ओके, इसका प्रूफ देखते हैं हम लोग। हालांकि कंपटीशन वाले स्टूडेंट को प्रूफ से मतलब तो नहीं, बट जो स्टडी कर रहे हैं, इलेवेंथ में हैं, बीएससी में हैं, उनको समझ में आ जाएगा कि प्रूफ का यूज़ क्या है। बट कंपटीशन वाले स्टूडेंट को तो शॉर्टकट चाहिए रहता है, शॉर्टकट हम बताएंगे आपको। ठीक है, इसका देखते हैं हम लोग। In right angle triangle B A C, okay, B A C, hypotenuse का स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ लिखेंगे by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, H का स्क्वायर इक्वल टू बी का स्क्वायर प्लस पी का square. Okay, H square equal to क्या है, B square plus P square. Okay, समझते हैं इसको। अब इसमें हम क्या करेंगे, एच स्क्वायर से क्या कर देंगे, डिवाइडिंग कर देंगे। Dividing H dividing on dividing by on dividing by H square both sides we have, dividing by H square on both side लिख सकते हैं। Okay, dividing by H square on both sides. Okay, so क्या हो जाएगा, एच का स्क्वायर अपॉन एच का square equal to B square upon H square plus P square upon H square. Okay, H square H square को मार देगा, वन हो जाएगा, B square upon H square plus P square upon H square. Okay, अब समझते हैं इसको, B upon H the whole square plus P upon H the whole square. Okay, यहाँ लिखते हैं one equal to B upon H, B का मतलब क्या है, बेस है, बेस मतलब क्या है आपका A B, and H for hypotenuse, hypotenuse क्या है इसका B C the whole square plus P, P मतलब perpendicular A C upon hypotenuse B C the whole square. Okay, one. अब आप समझ रहे हैं A B upon B C क्या है, A B upon B C, One second, okay okay, A B upon B C, A B upon B C को समझ में आ रहा है आपको ना, ये वाली वैल्यू मतलब cos theta, cos theta the whole square plus A C upon B C, that means A C upon B C मतलब समझ आ रहा है ना, sine theta, sine theta the whole square. Okay, ये आपका वन, ये cos square theta plus sine square theta, this implies that, इसको इस तरीके लिख सकते हैं हम लोग, एडजस्ट कर लेंगे, sine square theta plus cos square theta equal to one, adjust करके लिख लेंगे इसको हम। ये साइड इसको इधर घुमाया, उसको उधर घुमाया, तो साइन को चेंजेस नहीं आएंगे आपको, ठीक है। इसको जो हम लिखने का सही वे है आपको बता देते हैं कि जैसे साइन थीटा का अगर होल स्क्वायर है इस तरीके से लिखा गया है कहीं पे, तो आप अगर ऐसे लिखेंगे साइन थीटा स्क्वायर, ये रॉन्ग हो जाएगा। साइन थीटा स्क्वायर नहीं होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। एंगल का कभी स्क्वायर नहीं होता है। एंड अगर आपको उसी टोन पे है, ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है अपने को, कॉस थीटा, इसका जो सही वे है क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा, ये इसका सही तरीका है लिखने का, ठीक है। सो कंफ्यूज मत रहिएगा इसमें, साइन थीटा का स्क्वायर कभी मत लिख के आइएगा, नहीं तो पूरा का पूरा मार्क्स जो आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। साइन स्क्वायर थीटा हमेशा लिखते हैं, sine square theta, that means sine का जो वैल्यू है उसका स्क्वायर है, एंगल का स्क्वायर नहीं है, कभी भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए या तो आप इसका एस एस ले लीजिए, S S, okay okay I hope आप ये समझ चुके होंगे, या तो आप इसका एस एस ले चुके हैं, that means screenshot लेके रेडी हो गए होंगे। अब हम चलते हैं इसकी दूसरी जो आइडेंटिटीज है, that means दूसरी जो सरसंख्या है उसके बारे में हम लोग चलते हैं और उसका भी डेरिवेशन सीखते हैं। Okay, sec square theta equal to second trigonometric identity जो है, sec square theta equal to क्या, one plus tan square theta. Okay, इसका डेरिवेशन देखते हैं अब हम लोग। Sec square theta equal to क्या होता है, one plus tan square theta, ठीक है। इसको प्रूफ हम लोग देखते हैं कैसे इसको प्रूफ करेंगे। Okay, in right angle triangle In right angle triangle B A C, B A C, B A C by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, मतलब पाइथागोरस के प्रमेय से, ओके, क्या मिलेगा, एच का स्क्वायर इक्वल टू बी का स्क्वायर प्लस पी का स्क्वायर। ओके, फिर से वही ऑन डिवाइडिंग बाई, अब एक बार एच से डिवाइड कर दिए थे ना, अब इस बार बी से कर देंगे डिवाइड। किससे डिवाइड करेंगे, बी से डिवाइड करेंगे। बी से डिवाइड करने के बाद देखते हैं क्या मिलेगा। Okay, on dividing by, by B square on both sides, dividing by B square on both side, okay, on both sides we have, इसका मतलब कि दोनों पक्षों में बी स्क्वायर से भाग देने पर, क्या मतलब इसका, दोनों पक्षों में बी स्क्वायर से भाग देने पर, ठीक है, H square upon B square equal to B square upon B square plus P square upon B square, B square B square को मार देगा, H upon B the whole square equal to one plus P upon B the whole square, H upon B that means hypotenuse upon base, hypotenuse upon base समझ रहे हैं, हाइपोटेनस अपॉन बेस, हाइपोटेनस क्या है इसका, बी सी, बेस क्या है इसका, base A B, base A B equal to one plus P upon B, perpendicular upon base, perpendicular upon base, okay, perpendicular क्या है इसका, ए सी अपॉन बी सी, इसका होल स्क्वायर है तो इसका भी होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके ओके, समझते हैं इसको, B C upon A B, B C upon A B, B C upon A B, ये क्या है आपका, A B upon B C है। ए वैल्यू क्या है आपकी, A B upon B C है, और ए वैल्यू क्या है, B C upon A B है।
तो ए इसका अगर उल्टा होगा तो क्या मिलेगा, एक कॉस है तो इसका उल्टा क्या मिलेगा, सेक मिलेगा ना। अगर सेक की वैल्यू हम लिखना चाहें यहाँ से तो क्या लिखेंगे, सेक इक्वल टू क्या लिखेंगे, B C upon A B लिखेंगे ना, because आपको पता है कि कॉस एंड सेक का जो रिलेशन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। कैसे होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, that means उल्टा होता है, उसका व्युत्क्रम होता है। ओके, तो जब ए cos theta equal to A B upon B C है तो सेक थीटा इक्वल टू क्या होगा, B C upon A B हो जाएगा। तो देखो मैच कर रहा है। सो बी सी की value B C upon A B की प्लेस पे क्या लिखेंगे, sec theta the whole square equal to one plus, आप समझिए A C upon B C, A C upon A C upon A B, sorry base इसका, बेस इसका ए बी है, ठीक है। तो इसके प्लेस पे क्या लिखेंगे, A C upon A B, A C upon A B that means क्या लिखेंगे, tan theta the whole square. Okay, so sec square theta equal to one plus tan square theta, ये इसका प्रूफ। ओके, I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। अगर यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन हुआ हो तो मैं वापस से रिपीट कर दे रहा हूँ। यहाँ पे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर आपका क्या है ए सी एंड बेस इसका क्या है A B, that means A C upon A B, A C upon A B क्या है आपका टेन। ओके, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। ओके, I hope आप इसको नोट कर लिए होंगे और आप अच्छी तरीके से इसको समझ गए होंगे। अब चलते हैं हम लोग इसके तीसरी जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है उसको कवर करते हैं इसमें, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं इसको। जो थर्ड ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है एंड इसके यूज़ हम कराएँगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, इसके यूज़ कैसे होते हैं, इसके प्रूफ कैसे होते हैं, ठीक है। इसमें हम उसको मतलब प्रूफ तो आप देख ही रहे हैं, इनके यूज एंड इनके यूज के हेल्प से, मतलब इनके हेल्प से हम किसी भी और भी जो ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशन है उनको कैसे इस्टेब्लिश करते हैं, ठीक है। सो अब थर्ड जो हमारा है जो थर्ड Trigonometric आइडेंटिटीज है cosec square theta equal to क्या है, one plus cot square theta. Okay, in right angle triangle, in right angle triangle B A C by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem H का square equal to B square plus P square. अब एक बार हम एच से डिवाइड कर चुके हैं, एक बार बी से डिवाइड कर चुके हैं, इस बार पी से डिवाइड करेंगे। Dividing by, dividing by P square on both sides, both sides we have H का स्क्वायर अपॉन पी का square equal to B square upon P square plus P square upon P square. Okay, P square P square को मारेगा, H upon P the whole square equal to B upon P the whole square plus one. Okay, so H upon P that means hypotenuse upon perpendicular. H upon P का मतलब क्या, हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। तो हाइपोटेनस का क्या है इसमें बी सी, परपेंडिकुलर क्या है इसका ए सी, होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर हो जाएगा। B upon P, base upon perpendicular, base upon perpendicular, base क्या है इसका ए बी, परपेंडिकुलर क्या है इसका ए सी, होल स्क्वायर है, whole square plus one. Okay okay, so इसकी वैल्यू क्या मिलेगी B C upon A C. Sine की वैल्यू क्या है ए सी अपॉन बी सी, ठीक है, ए सी अपॉन बी सी है, और ये क्या है B C upon A C है। इसको उल्टा कर देंगे ना, रिलेशन तो आपको पता है कि कोसेक थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा B C upon A C, ठीक है। सो इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख देंगे cosec square, cosec theta the whole square. अब देखते हैं टेन थीटा, देखिए ए बी और ए सी में रिलेशन आ रहा है तो टेन से रिलेटेड होगा, किससे रिलेटेड होगा टेन से, इस ट्रायंगल के लिए, ठीक है। So A B upon A C, समझ रहे हैं ना, और ये क्या है A C upon A B, अगर इसका उल्टा कर दिया जाए, रेसिप्रोकल कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा A B upon A C, और यही क्या है आपका A B upon A C, that means क्या है cot theta the whole square plus one. ये क्या हो जाएगा cosec square theta equal to Cot square theta plus one, that means cosec square theta equal to one plus cot square theta. दोनों का मतलब सेम है, इसमें इसमें कोई डिफरेंट नहीं है, दोनों भी करेक्ट हैं, ठीक है। आप नोट कर लीजिए। I hope कि आप इसको अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। अगर समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो को कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और शेयर तो ज़रूर ही कर दीजिएगा, because इस वीडियो को देख करके जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है, आप इसको पहले नोट कर लीजिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। ओके, I hope आप इसको नोट कर लिए होंगे, ठीक है, और आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो आपको तो आप लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, because जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं, जो मतलब एग्ज़ाम्स दे रहे हैं, कंपटीशन का एग्ज़ाम दे रहे हैं, या तो इलेवेंथ में पढ़ रहे हैं, या तो इंजीनियरिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, और उनके टॉपिक में Trigonometry that means त्रिकोणमिति आई हुई है, तो बेसिक जो है उनको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो आपसे यही रिक्वेस्ट है हमारी कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आपको किसी भी तरीके का इसमें डाउट है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर दीजिएगा। आपके डाउट का जो सलूशन है हम उसको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।